नमस्कार, मैं हूं आंचल सिंह। Modi सरकार ने बड़ा अध्यादेश जारी कर दिया है। अध्यादेश डॉक्टरों और स्वास्थ्यकर्मियों की सुरक्षा के लिए जारी किया गया है। जो भी डॉक्टरों पर और स्वास्थ्यकर्मियों पर हमला कर रहे थे, अब उनके लिए ये बहुत बड़ी बात है और सख्त कानून बनाया गया है। जो भी, चाहे वो जमाती हो या जमाती के सपोर्टर, जो भी डॉक्टरों पर हमला कर रहे थे, स्वास्थ्यकर्मियों पर हमला कर रहे थे, देश भर के कोने-कोने से ये घटनाएं सामने आ रही थी। जब से ही कोरोना वायरस के मरीजों की संख्या सामने आई है, तब से ही जब भी आ, कोई डॉक्टर या स्वास्थ्यकर्मी या मेडिकल टीम जा रही थी, उन पर लगातार हमले हो रहे थे। कई जगह से ये खबरें आई, दिल्ली में कल ही ये खबरें आई कि किस तरीके से जमाती डॉक्टरों के साथ बदसलूकी कर रहे हैं, नर्सों के साथ बदसलूकी कर रहे हैं, जिसके बाद ये कड़ा सख्त कानून बनाया गया है। अब इनके लिए ये एक होश उड़ाने वाली खबर है, क्योंकि अब सख्त कानून बन गया है और सख्त कार्रवाई की जाएगी। पहले गाजियाबाद की घटना चाहे हो, उत्तर प्रदेश के तमाम ऐसी जगहों से घटना आई थी, बिहार, देश भर के ऐसे ऐसी घटनाएं सामने आई थी और अब उसके बाद ये कानून बनाया गया है। और इस कानून में ये कहा गया है कि अगर कोई भी ऐसी घटना को अंजाम देता है तो उसे बख्शा नहीं जाएगा और स्वास्थ्य कर्मियों पर हमला करने वालों को तीन महीने से पाँच साल की सजा हो सकती है और अगर मामला गंभीर है तो छह महीने से सात साल की सजा का प्रावधान है। और वहीं पर जुर्माना भी इसमें है। अगर कोई व्यक्ति डॉक्टर या स्वास्थ्य कर्मी पर हमला करता है तो पचास हजार से दो लाख तक का जुर्माना भरना पड़ेगा और साथ ही अगर मामला गंभीर है तो एक लाख से पांच लाख तक का जुर्माने का नियम बनाया गया है। आपको बता दें कि जब से कोरोना वायरस देश में आया और उसके बाद लगातार ऐसी घटनाएं सामने आ रही थी, न, मरकज में जो लोग शामिल हुए थे उनको पकड़ने मेडिकल टीम गई थी, वहां पर भी उन्होंने थूका था और जब थूकने से ये संक्रमण फैल रहा है वहां पर भी ये बड़ा सख्त कानून बनाने की जरूरत थी कि किसी पर अगर कोई थूकता है तो उसके लिए सख्त कानून बनाया जाए। उसके बाद अब मेडिकल जो टीम थी उस पर भी हमले होते आ रहे थे, लगातार देश के जगह-जगह से खबरें आ रही थी, जिसके बाद मेडिकल जो टीम है वो उस, उसको आक्रोश था कि किस तरीके से उस पर हमले हो रहे थे। उसके बाद आईएमए ने एक ज्ञापन दिया था गृह मंत्रालय को और उन्होंने कहा था, ये 20 अप्रैल को उन्होंने एक ज्ञापन गृह मंत्रालय को दिया था और कहा था कि अगर सेंट्रल लॉ इस वायलेंस के अगेंस्ट नहीं बनाया गया तो 22 और 23 तारीख को, यानी 22 और 23 अप्रैल को ब्लैक डे हम घोषित कर देंगे। तो एक संकेत दिया गया था इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की तरफ से, जिसके बाद इस पर कैबिनेट में विचार किया और गृह मंत्रालय ने खुद आईएमए से बात की, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बात की और उसके बाद कैबिनेट में ये फैसला लिया गया और ये अध्यादेश लाया गया है। तो Modi सरकार ने ये अध्यादेश इसलिए जारी किया है कि जो डॉक्टरों में रोष था, जो कोरोना वॉरियर्स बने हुए हैं। इससे पहले प्रधानमंत्री Modi ने कोरोना वॉरियर्स की तारीफ भी की थी और कहा था कि जिस तरीके से कोरोना वॉरियर्स लड़ रहे हैं इस संक्रमण से, सराहनीय है और साथ ही उन्होंने इनकी इज्जत करने के लिए कहा था और उसके बावजूद भी देश के कोने-कोने से ऐसी खबरें आ रही थी कि कहीं पर जमाती इन पर पत्थरबाजी कर रहे हैं, थूक रहे हैं, कहीं चाकुओं से हमला हो रहा है, स्वास्थ्यकर्मियों के साथ बदसलूकी हो रही है, नर्सों के साथ बदसलूकी हो रही है। कल ही दिल्ली से घटना सामने आई जहां पर जमातियों ने नर्सों के साथ बदसलूकी की और अब आज ये कानून बनाया गया और अब इसे राष्ट्रपति की मंजूरी के बाद लागू किया जाएगा। तो ये अध्यादेश जमातियों और उनके सपोर्टरों के लिए होश उड़ाने के लिए, क्योंकि अभी तक उनको किसी भी कानून का भय नहीं था और लगातार ऐसी घटनाएं सामने आई थी, जिसके बाद पूरे मेडिकल टीम में इसको लेकर आक्रोश था और उसके बाद कैबिनेट ने अब ये फैसला लिया है। कैबिनेट ने ये फैसला लिया जिसके बाद प्रकाश जावड़ेकर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में आकर इस अध्यादेश के बारे में बताया और साथ ही क्या-क्या प्रावधान है ये भी उन्होंने बताया। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने जब ज्ञापन सौंपा तो उसके बाद गृह मंत्रालय ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के साथ आईएमए से बात भी की। उसके बाद amit shah ने उनको आश्वासन दिया कि इस पर हम कानून बनाएंगे और जिसके बाद इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने उनका धन्यवाद दिया और साथ ही उन्होंने विश्वास जताया कि ये कानून आएगा और उसके बाद में कैबिनेट की बैठक के बाद इस अध्यादेश को जारी किया गया है। वहीं दूसरी बड़ी खबर प्रधानमंत्री Narendra Modi को लेकर है, जो दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता के रूप में नंबर वन पर बने हुए हैं। इस कोरोना संकट के बीच Narendra Modi की जो रेटिंग है वो नंबर वन है। अमेरिका की global data intelligence company Morning Consult political intelligence के मुताबिक 14 अप्रैल को PM Modi की रेटिंग अड़सठ परसेंट बताई गई है और ये सबसे नंबर वन की रेटिंग है और बाकी दुनिया के जो नेता हैं इससे नीचे हैं। तो जो और नेताओं की रेटिंग है वो नीचे है, नीचे पायदान पर आ गई है और प्रधानमंत्री Modi की रेटिंग नंबर वन पे आ गई है। तो ये भारत के लिए और प्रधानमंत्री Modi के लिए गौरव की बात है कि किस तरीके से प्रधानमंत्री Modi आज ग्लोबल लीडर के तौर पर देखे जा रहे हैं। पूरे विश्व में उनका जो स्थान है वो एक नंबर है। तो कोरोना वायरस से लड़ने के लिए Modi पहले पायदान पर बने हुए हैं और ये उन लोगों के लिए बड़ा झटका है जो लगातार सरकार पर सवाल उठा रही है कि सरकार कोरोना वायरस से बचने के लिए कोई कदम नहीं उठा रहे हैं, भारत यहाँ फेल हो गया है, ये हो गया है, चाहे वो Rahul Gandhi हों या सोनिया गांधी हों या प्रियंका गांधी वाड्रा हों, तमाम ऐसे विपक्ष के नेता और तमाम ऐसे लोग हैं जो Modi विरोधी हैं और साथ ही वो सरकार की आलोचना कर रहे हैं। अब उन लोगों के लिए ये बड़ा झटका है क्योंकि जिस तरीके से ग्लोबल लीडर के तौर पर प्रधानमंत्री Modi को देखा जा रहा है, ये बहुत बड़ी अहम बात है। यहाँ तक कि आपको बता दें कि दुनिया का सबसे शक्तिशाली देश अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड Trump भी प्रधानमंत्री Modi से पीछे हैं और सबसे नीचे हैं जापान के प्रधानमंत्री शिंजो आबे। तो ये जो रेटिंग आई है अमेरिका के global data intelligence company Morning Consult political intelligence के मुताबिक, इसमें प्रधानमंत्री Modi नंबर वन पे बने हुए हैं।
और वहीं PM Modi की रेटिंग में सुधार की वजह जो है वो कोरोना वायरस से निपटने को लेकर उनकी तैयारियां हैं। तो जिस तरीके से समय रहते उन्होंने लॉकडाउन का फैसला ले लिया था, उसके बाद विपक्ष इस पर लगातार सवाल भी उठाता रहा है कि किस तरीके से बिना प्लानिंग के लॉकडाउन का फैसला लिया गया है। तो इससे पहले भी हमने आपको बताया कि किस तरीके से अगर लॉकडाउन प्लानिंग के तहत किया जाता तो लोग जमाखोरी शुरू कर देते, अपने घरों में सामान जमा करने लगते और बाहर त्राही मच जाती। और जिस तरीके से उन्होंने कंट्रोल करने के लिए इसको एक दिन का जनता कर्फ्यू, लोगों से जनता कर्फ्यू की अपील की, उसके बाद लॉकडाउन की घोषणा की, तो उसके बाद ये देखने लायक था कि किस तरीके से उन्होंने सिचुएशन को कंट्रोल में किया। और उसके बाद लगातार सरकार जो कदम उठाती रही है कोरोना वायरस से लड़ने के लिए, उसके ही जरिए आज प्रधानमंत्री Modi जो उन्होंने फैसले लिए हैं कोरोना वायरस से लड़ने के लिए, आज वो नंबर वन पर बने हुए हैं। पूरे विश्व में जो उनकी रैंकिंग है वो नंबर वन पर है। और यहाँ ही नहीं, प्रधानमंत्री Modi ने लगातार वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए देश के बड़े-बड़े नेताओं के साथ, विपक्ष के साथ और खेल जगत से, आ, समाज के जो स्वास्थ्यकर्मी हैं उनसे जुड़कर सबसे ये राय ली कि इस पर क्या कर, कैसे करना चाहिए। उसके बाद उन्होंने फैसला लिया, जो भी फैसला लिया उन्होंने सूझबूझ के साथ लिया और आज पूरा विश्व उनकी तरफ देख रहा है। और जिस तरीके से उन्होंने पूरे विश्व की मदद की है, चाहे वो हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन की दवा भेजकर की हो या तमाम ऐसी चीज़ें जो उन्होंने भारत में लागू की और उसके बाद में अन्य देशों ने उसे अपनाया, चाहे वो ताली और थाली बजाकर जो कोरोना वॉरियर्स हैं उनके सम्मान की बात हो या फिर एकजुटता के लिए दीपक जलाने की बात हो, पूरे विश्व ने उसका सम्मान किया, सराहना हुई। इससे पहले डब्ल्यू एच ओ ने भी प्रधानमंत्री Modi की सराहना की थी कि जिस तरीके से उन्होंने कदम उठाए हैं कोरोना वायरस से लड़ने के लिए, ये काफी सराहनीय है। और उसके बाद अब जो रैंकिंग है वो नंबर वन पर बनी हुई है। तो इसके साथ ही आज ये ट्रेंड कर रहा है कि प्रधानमंत्री Modi ग्लोबल लीडर हैं और उससे बड़े-बड़े जो ग्लोबल लीडर पहले थे वो सारे अब नीचे आ गए हैं, चाहे वो डोनाल्ड Trump हो, शिंजो आबे हो या तमाम ऐसे लीडर जो पहले पहले नंबर पे थे वो आज पीछे आ गए हैं, चाहे शक्तिशाली देश के राष्ट्रपति डोनाल्ड Trump ही क्यों ना हो। तो इसी के साथ जिस तरीके से सरकार काम कर रही है, चाहे वो डॉक्टरों को लेकर जो अध्यादेश लेकर आई है, तमाम ऐसे कदम उठा रही है और तुरंत एक्शन लिए जा रहे हैं, किसी की भी किसी भी चीज़ में रियायत नहीं की जा रही है। तो ये देखकर आज पूरे देश में जिस तरीके से हालात को कंट्रोल में रखा गया है, बाकी कुछ लोग ऐसे हैं जो इन आंकड़ों को बढ़ाने में काफ़ी उन्होंने मदद की है, चाहे वो मरकज़ में शामिल लोग हों और चाहे वो लोग जो ट्रीटमेंट में सहयोग नहीं कर रहे हैं, साथ ही इनका सपोर्ट कर रहे हैं और लगातार मेडिकल टीमों पर हमले कर रहे हैं, उनके साथ भी और उन पे भी सख्त कानून बना दिया गया है। Modi सरकार ने ये जो कानून बनाया है ये भी स्वास्थ्य कर्मियों की सुरक्षा को लेकर, तो लगातार जो कोरोना वॉरियर्स हैं उनके हित में जो काम हो रहा है, साथ ही जो लोग अपने घर में बैठे हुए हैं उन्होंने काफ़ी योगदान दिया है। साथ में ही प्रधानमंत्री Modi ने जिस तरीके से फैसले लिए और साथ ही जो जनता ने उस फैसले का स्वागत किया और उस फैसले जो भी उन्होंने आह्वान किया उसका पालन किया, उसके बाद ही ये जो संभव हो पाया है। प्रधानमंत्री Modi आज नंबर वन के नेता के रूप में देखे जा रहे हैं पूरे विश्व में। और साथ ही जो अध्यादेश पारित किया गया उससे स्वास्थ्यकर्मी भी काफी खुश हैं। उन्होंने ये खुशी जताई है कि जिस तरीके से एक्शन लिया गया और उसके बाद ये अध्यादेश लाया गया, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने आभार जताया है। तो इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।